Hello friends, welcome to my study sheet of physical education channel. दोस्तों, आपके लिए मैं लेके आई हूँ Physical Education की बेस्ट प्रैक्टिस। जैसा कि दोस्तों मेरे चैनल पे Physical Education के किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम से रिलेटेड, चाहे UP TGT, PGT, UP LT GATE, other state के टीजीटी, पीजीटी, एमपी टेट हो, सभी के सिलेबस के अकॉर्डिंग मेरे चैनल पे सभी वीडियोज हैं। सभी थ्योरी वीडियोज को आप एक बार ज़रूर देख लीजिए। सभी theory topic wise step by step पूरा किए गए हैं और उससे रिलेटेड चैप्टर वाइज एमसीक्यूज भी हैं and previous year MCQs questions भी हैं। तो दोस्तों आपके सामने एमपी टेट का एग्ज़ाम बहुत ही जल्द आने वाला है, जिसके लिए आपके पास टाइम नहीं है। उसके बाद यूपी टीजीटी भी आपका एग्ज़ाम होगा, जिसने भी फॉर्म फिलअप किया हुआ है। तो सभी लोग लग जाइए तेज़ी से तैयारी के लिए, टाइम नहीं है आपके पास, क्योंकि समय बीत जाने के बाद पछतावा ही होता है, उसके सिवा कुछ नहीं होता है। तो चलिए चलते हैं आज के क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन है दोस्तों कि खांसी, वजन में कमी एवं बुखार जैसे लक्षण जुड़े हुए हैं। तो ये सभी लक्षण जुड़े हुए हैं ट्यूबरकुलोसिस से, यानी कि टीबी से, जिसे तपेदिक, क्षय रोग, ट्यूबरकुलोसिस, टीबी आदि कहते हैं। यह माइक्रोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस बैक्टीरिया से फैलता है और यह हमारे फेफड़ों यानी श्वसन तंत्र को प्रभावित करता है। इसमें लक्षण होते हैं ज्वर, खांसी, थूक में रक्त आदि इसके लक्षण होते हैं। नेक्स्ट है इन्हें इनके से कौन टिटनेस से सुरक्षा प्रदान करता है? तो जो टिटनेस टॉक्सॉइड होता है वह टिटनेस से सुरक्षा प्रदान करता है। टिटनेस दोस्तों बैक्टीरिया से फैलने वाला रोग है। टिटनेस को धनुषटंकार रोग, लागजा आदि नामों से भी जाना जाता है और यह क्लास्ट्रीडियम टिटेनी नामक बैक्टीरिया से फैलता है। यह हमारे तंत्रिका तंत्र एवं पेशियों को प्रभावित करता है। शरीर में झटका और बेहोशी इसके लक्षण होते हैं। नेक्स्ट है ब्लड शुगर के लिए उपयुक्त व्यायाम है। तो वॉकिंग यानी कि टहलना जो है बेस्ट एक्सरसाइज है ब्लड शुगर के लिए। नेक्स्ट है लेप्रोसी होती है। तो जो लेप्रोसी यानी कि कुष्ठ रोग यानी जिसे कोढ़ और हेंसेस डिजीज भी बोला जाता है, यह माइक्रोबैक्टीरियम लेप्री बैक्टीरिया से फैलता है। तो यह बैक्टीरिया द्वारा फैलता है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। कुष्ठ रोग कोढ़ यानी कि जो लेप्रोसी होता है, त्वचा, तंत्रिका तंत्र, म्यूकस मेम्ब्रेन को यह प्रभावित करता है।
जैसे कि इसका लक्षण होता है गांठ बन जाना, हाथ पैर की उंगलियों की ऊतकों का नष्ट हो जाना आदि इसके लक्षण होते हैं। नेक्स्ट है बीसीजी का टीका निम्नलिखित में से किस रोग से प्रतिरक्षा के लिए लगाया जाता है? तो यह लगाया जाता है टीबी यानी कि तपेदिक के लिए, जिसे क्षय रोग भी बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है मधुमेह किसमें खराबी आने से होता है? मधुमेह यानी डायबिटीज, जिसे शुगर भी बोला जाता है, यह पैंक्रियाज यानी आग्नाशय में खराबी के कारण होता है। जब आग्नाशय में से स्रावित होता है लैंगरहैंस के बीटा कोशिका से इंसुलिन, इंसुलिन क्या करता है? ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में परिवर्तित करता है और इसी से हमारे जो भोजन होता है उसका ऑक्सीडेशन होता है। जब पैंक्रियाज में इंसुलिन कम स्रावित होता है या इंसुलिन कम बनता है तो जो हमारे शरीर में प्रोसेस होता है ग्लूकोज का ग्लाइकोजन में परिवर्तित करने का, वो नहीं हो पाता है सही ढंग से और उसका ऑक्सीडेशन भी सही ढंग से नहीं हो पाता है, जिससे रक्त में शुगर यानी स्टार्च जो है, ग्लूकोज जो है वो बढ़ने लगता है और इसी को हम कहते हैं शुगर यानी मधुमेह यानी डायबिटीज। नेक्स्ट है मलेरिया की बीमारी होने का कारण है। तो मलेरिया की बीमारी होने का कारण है परजीवी। क्या है? परजीवी यानी कि प्रोटोजोआ। यह प्लाज्मोडियम परजीवी से फैलता है और इसको वाहक होता है मादा एनाफिलीज मच्छर। मलेरिया में क्या होता है, हमारे जो आरबीसी और तिल्ली जो होता है वह प्रभावित होता है और ठंड के साथ बुखार इसके लक्षण हैं। और दोस्तों मलेरिया में कौन प्रभावित होता है? आरबीसी। और डेंगू में हमारा जो प्लेटलेट्स होता है, जो हमारे शक्ति का वर्धक होता है, वही नष्ट होता है, वो प्रभावित होता है। नेक्स्ट है पृष्ठशूल यानी बैक एक एक प्रकार का विकार है। तो यह कटी क्षेत्र यानी कि कमर क्षेत्र का विकार है, कमर में जो दर्द होता है उसको कहते हैं बैक एक। नेक्स्ट क्वेश्चन है सूखा रोग रिकेट्स किस विटामिन के कारण होता है? तो दोस्तों सूखा रोग जो होता है वह विटामिन डी के कारण होता है। किस कारण से होता है? विटामिन डी के कारण। जैसा कि दोस्तों विटामिन डी का वैज्ञानिक नाम कैल्सीफेरॉल है इसको anti ricketic vitamin, natural vitamin, kidney hormone भी बोला जाता है। यह D one, D two, D three, D four, five आदि में पाया जाता है, बट इसमें दो प्रमुख होते हैं, डी टू और डी थ्री। इससे भी डीप में जाकर के क्वेश्चन पूछ सकता है। तो डी टू को अर्गो कैल्सीफेरॉल बोलते हैं और डी डी थ्री को कोले कैल्सीफेरॉल बोला जाता है, जो सूर्य की सीधी किरणों से प्राप्त होता है डी थ्री। डी टू जो होता है अर्गो कैल्सीफेरॉल, उसकी कमी से टिटेनी यानी कि अस्थियों में ऐंठन हो जाता है। और जो डी थ्री होता है कोले कैल्सीफेरॉल, यह बच्चों में रिकेट्स, वयस्कों में ऑस्टियोमलेशिया, ऑस्टियोपोरोसिस और टाइप टू डायबिटीज होता है। बच्चों में रिकेट्स यानी सूखा रोग, सुखंडी, जिसे अस्थियां टेढ़ी मेढ़ी हो जाती हैं। और वयस्कों में ऑस्टियोमलेशिया, जिसे मृदुलास्थि यानी पसलियां, कूल्हे, जबड़े अधिक प्रभावित होते हैं। और ऑस्टियोपोरोसिस अस्थियों में कैल्शियम व पोटेशियम की कमी, अस्थियां पतली, द्रव्यमान में कम, बार बार टूटने वाली हो जाती हैं। और टाइप टू डायबिटीज जो होता है वह सूर्य की सीधी किरणों से डी थ्री कोलेकैल्सीफेरॉल बनता है, जो इंसुलिन इंसुलिन को क्रियाशील बनाता है तथा मधुमेह बीमारी से बचाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रत्यक्ष संचारण वाला रोग है। तो प्रत्यक्ष संचारण वाला रोग कौन सा है दोस्तों? यहाँ पे टीबी हो जाएगा। नेक्स्ट है, कौन सा विषाणु जनित रोग नहीं है? तो दोस्तों यहाँ पे आपका चेचक और खसरा दोनों विटामिन जनित रोग है, विषाणु जनित यदि वायरस से फैलने वाले रोग हैं। एंड इन्फ्लुएंजा एंड एड्स भी आपका वायरस जनित रोग है। रेबीज या पोलियो भी आपका वायरस जनित रोग है। यानी इसमें क्षय रोग यानी कि टीबी और टीटनेस जो है वह वायरस जनित रोग नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वार्सियोरकर रोग किस तत्व की कमी से होता है? तो क्वार्सियोरकर और मरास्मस ये दोनों रोग होते हैं प्रोटीन की कमी से। नेक्स्ट है, किस रोग से शरीर के अंग सूजकर मोटे हो जाते हैं? तो वो होता है फाइलेरिया। नेक्स्ट है, जॉन्डिस रोग में निम्न में से कौन सर्वाधिक लाभकारी है? तो यह जॉन्डिस यानी पीलिया यानी हेपेटाइटिस में गन्ना जो है सर्वाधिक लाभकारी होता है। नेक्स्ट है, संक्रामक रोग का प्रसार कैसे होता है? दोस्तों वायु के द्वारा भी होता है, कीटों के द्वारा भी होता है, जल और भोजन के द्वारा भी होता है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा, इनमें से सभी के द्वारा। नेक्स्ट है, किस तत्व की कमी के कारण बेरी बेरी रोग होता है? दोस्तों तो थायमीन यानी विटामिन बी की कमी के कारण बेरी बेरी रोग होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, मलेरिया फैलता है तो यह प्लाज्मोडियम परजीवी से फैलता है जो मादा एनाफिलीज मच्छर के काटने से फैलता है। नेक्स्ट है, इनमें से कौन सा संक्रामक रोग है? दोस्तों हड्डी का टूटना, दिल का दौरा, कैंसर, ये तीनों के तीनों संक्रामक रोग नहीं है। तो कौन है? वायरल बुखार जो है आपका संक्रामक रोग है। नेक्स्ट है, एड्स का अर्थ है, तो एड्स का अर्थ है acquired immuno deficiency syndrome. Next है, एड्स फैलता है बैक्टीरिया के द्वारा, फंजाई के द्वारा। दोस्तों एड्स जो है एचआईवी वायरस के द्वारा फैलता है। नेक्स्ट है, रोगों से सुरक्षा प्रदान करने वाले पोषक तत्व हैं। तो दोस्तों सुरक्षा प्रदान रोगों से करने वाले पोषक तत्व विटामिन एंड खनिज लवण यानी मिनरल्स हैं। दोस्तों जैसे कि भोज्य पदार्थों को कार्य के आधार पर तीन भागों में डिवाइड किया गया है। फर्स्ट है आपका ऊर्जा प्रदान करने वाले, जिसमें कार्बोहाइड्रेट एंड वसा आते हैं। दूसरा है शरीर का निर्माण करने वाले, विकास करने वाले, इसमें प्रोटीन्स आते हैं। एंड तीसरा है शरीर की रक्षा करने वाले, जिसमें विटामिन और खनिज लवण आते हैं। नेक्स्ट है चेचक, छोटी माता, तपेदिक आदि किस माध्यम से फैलने वाले संक्रामक रोग हैं? तो ये सभी के सभी वायु द्वारा फैलने वाले संक्रामक रोग हैं। नेक्स्ट दोस्तों, शरीर की रोगों से संघर्ष करने की शक्ति को कहते हैं तो रोग प्रतिरोधक क्षमता यानी कि इम्यूनिटी क्षमता।
तोरा बेटी के कपड़ा लेवे ला तो पैसा हम ना है अभी पैसा। बोलूं तो हम दिवा देते उधारी।
नेक्स्ट है दोस्तों कि एड्स नहीं फैलता है यौन संक्रमण से, रक्त प्रेशर से, मां से शिशु में प्रेशर से, इन तीनों माध्यम से यह फैलता है और तीन ही माध्यम होता ही है इसके फैलने का, ये भी ध्यान, चौथा कोई माध्यम नहीं होता है, ठीक है। तो किससे नहीं फैलता है? तो ग्रस्त व्यक्ति से हाथ मिलाने से। लोगों की गलत फहमी है कि उसको एड्स है तो उससे हाथ मिलाएंगे तो फैल जाएगा, कोई भी कि ये नहीं फैलेगा, यानी यानी यह केवल तीन माध्यम से जो दिया गया है उसी माध्यम से फैलेगा। नेक्स्ट है दोस्तों कि ट्रेकोमा संक्रमण है, तो ये आंख का संक्रमण है। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा वायरल रोग है जो केंद्रीय तंत्रिका तंत्र पर असर करता है? तो यह होता है आपका रेबीज, जो केंद्रीय तंत्रिका तंत्र पर असर करता है। तो दोस्तों जो रेबीज होता है वह इसे अलर्क रोग भी बोला जाता है, रेहैब्डो वायरस द्वारा फैलता है। रेबीज हमारे तंत्रिका तंत्र पर असर करता है, जो पानी से डर रखता है और ज्वर ज्वर होता है, श्वास लेने में परेशानी होती है, तो ये हमारे तंत्रिका तंत्र पर असर करता है, ये ध्यान में रखिएगा।
नेक्स्ट है, कौन सा रोग संक्रमित स्तनियों से आदमी में को आता है दोस्तों? तो यह होता है रेबीज। यह संक्रमित स्तनधारियों से आदमी में आता है। जैसे कोई कुत्ता अगर संक्रमित है रेबीज वायरस से तो वह अगर किसी मनुष्य को काटेगा तो उसमें रेबीज हो जाएगा। नेक्स्ट है, केवल रोग विकृति की छुट्टी नहीं बल्कि संपूर्ण शारीरिक, मानसिक और सामाजिक हित क्या है? तो वह है स्वास्थ्य। दोस्तों, केवल रोगों से मुक्ति पाना ही स्वास्थ्य नहीं होता, संपूर्ण रूप से शारीरिक, मानसिक, आध्यात्मिक, सामाजिक सभी रूप से संपूर्ण होना ही स्वास्थ्य होता है। यह डब्ल्यू एच ओ की परिभाषा है, ये भी ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट दोस्तों, फुफ्फुस कैंसर का कारण है, तो इसका आपको सही जवाब ढूंढना पड़ेगा। तो इसमें कौन सा कारक हो जाएगा? फुफ्फुस कैंसर यानी कि जो फेफड़े का कैंसर का कारण होता है दोस्तों, इसमें तो हो सकता है रासायनिक कारण, इसका सही आंसर ढूंढिएगा दोस्तों। नेक्स्ट है, बच्चों में दोषयुक्त अस्थि का विकास इस कारण होता है। यह रिकेट्स के कारण होता है, जिसमें हड्डियां मृदुल हो जाती हैं, टूटने वाली। नेक्स्ट है, किसकी कमी से मधुमेह होता है? तो इंसुलिन की कमी से होता है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में कौन सा रोग संक्रामक रोग के अंतर्गत नहीं आता है? तो यहाँ पे क्षय रोग, कुष्ठ रोग, कुकुर खांसी, ये तीनों के तीनों संक्रामक रोग के अंतर्गत आते हैं, जबकि मधुमेह जो है इंसुलिन की कमी से होता है, यह संक्रामक रोग के अंतर्गत नहीं आता। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा रोग मक्खियों से नहीं फैलता है? तो इसमें टाइफाइड, कोलेरा, डिसेंट्री सभी मक्खियों से फैलता है, बट येलो फीवर जो है वो एक वायरल डिजीज है, यह वायरस से फैलता है। नेक्स्ट है, शरीर के किस अंग से पायरिया संबंधित है? तो आप सबको पता है दांत से रिलेटेड है। नेक्स्ट है दोस्तों, अनुवांशिकी यानी जेनेटिक्स से संबंधित क्वेश्चन है कि बच्चों के लिंग निर्धारण होता है तो पिता के गुणसूत्रों से होता है, ये आप सबको पता है। नेक्स्ट है, अनुवांशिकी का पिता किसे कहा जाता है? तो ग्रेगर जॉन मेंडल को अनुवांशिकी का पिता कहा जाता है। नेक्स्ट है, डीएनए का पूरा नाम क्या है? इसका पूरा नाम है डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड, जिससे दोस्तों डीएनए से जीन का निर्माण होता है, जीन से हमारे अनुवांशिक लक्षण एक पीढ़ी से दूसरे पीढ़ी में हस्तांतरित होते हैं।
नेक्स्ट है, मानव में क्रोमोसोम्स की संख्या कितनी होती है? तो तेईस जोड़े होती है, जैसा कि मैं कई बार बता चुकी हूँ अदर वीडियोज में। नेक्स्ट है दोस्तों, जो अनुवांशिक विशेषताएं रक्त वर्ग, त्वचा के रंग, बाल, मानसिक दक्षता के अंदर मौजूद कतिपय सूक्ष्म कणों द्वारा नियंत्रित होती हैं, जिन्हें कहा जाता है, तो ये होता है जीन। दोस्तों डीएनए से जीन का निर्माण होता है, जिसके कारण अनुवांशिक लक्षण एक पीढ़ी से दूसरे पीढ़ी में हस्तांतरित होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेफ्रॉन किसकी सूक्ष्मदर्शी संरचना है? तो यह वृक्क यानी किडनी की रचनात्मक या क्रियात्मक इकाई होती है। नेफ्रॉन जो हमारे किडनी यानी कि जो दो हमारी किडनी होती है, प्रत्येक के किडनी में दस लाख से अधिक आपका नेफ्रॉन होते हैं। दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। आई होप कि सभी क्वेश्चंस आपको समझ में आए होंगे। जो भी डाउट होगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए, मैं डाउट क्लियर करने की पूरी की पूरी कोशिश करूंगी। दोस्तों मैं चाहूँगी कि आप सब लोग अच्छे से पढ़ें, मैं बेस्ट देने की कोशिश करूँगी। आप मेरे चैनल पे डेली बेसिस पे आज के बाद से कोई भी गैपिंग नहीं होगा दोस्तों, डेली बेसिस वीडियोज आएंगे और आप अपने सेल्फ स्टडी करते रहिए। जो भी एथलेटिक आपने बुक लिया हुआ है उसको बार बार पढ़िए, क्योंकि दोस्तों परीक्षा में ये होता है कि आपको क्वेश्चन आता रहता है लेकिन आप सही टिक नहीं लगा पाते हैं। उसका सिर्फ यही कारण होता है कि रिवीजन न होने के कारण। आपको आता सब कुछ, बस रिवीजन न होने के कारण क्लियर नहीं होता है, तो आप बार बार रिवीजन कर लीजिए। तो दोस्तों फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे न्यू वीडियो का अपडेट आप तक पहुंचता रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।